संसार में दृष्टि बदल जाने से दुख और तपस्या में बहुत अंतर नहीं रहता है। कोई बहुत बड़ा कष्ट हो, उसको आप कष्ट मानेंगे तो आप रोएंगे, और उसी कष्ट में आपकी वृत्ति बदल जाए, आपका चिंतन बदल जाए और धीरे से उसी कष्ट को आप भगवान का प्रसाद मानने लगे, साधना प्रारंभ हो गई। स्थिति तो वही है, लेकिन एक आदमी रो रहा है, एक आदमी प्रसन्न है। मुझे एक महापुरुष को बॉम्बे हॉस्पिटल में दो वर्ष पूर्व किडनी के रोग से पीड़ित होते हुए, और बड़े संपन्न संत थे, मुझे भी एक छोटा सा ऑपरेशन कराना था, इसलिए मैं वहां ठहरा था। और जब मैं उनको देखने के लिए गया, नाम सुना था उनका, तो मैंने उनसे पूछा, महाराज प्रारब्ध का भोग आपको भी भोगना पड़ रहा है, मुझे भी भोगना पड़ रहा है। मुझे इस बात की बड़ी पीड़ा हुई कि आपको यहाँ दो महीने रहना है, मैं पांच छह दिन में चला जाऊंगा। क्या सुंदर उत्तर दिया। उन्होंने कहा, महाराज वहां मंदिर की महंती करता था, आश्रम की अध्यक्षता करता था, तो बड़ी कठिनाई से दो घंटे का ही भगवान का भजन करने का समय मिलता था। ईश्वर ने बड़ी कृपा की कि बीमारी दी, अब आठ घंटे रोज भगवान का जप करने का अवसर मिल गया। जब विपत्ति आए तो उसमें परमात्मा की कृपा ढूंढने का प्रयत्न करिए। विद्यार्थी बहुत पढ़ जाते हैं तो हमारे डॉक्टर कृष्णकांत चतुर्वेदी के निर्देशन में कई विद्यार्थी शोध ग्रंथ लिखते हैं और उनको डॉक्टरेट मिलती है। निर्देशन करने वाले ऐसे विद्वान को धन्यवाद तो है ही, लेकिन जो छात्र शोध करके परिश्रम करता है वो भी धन्यवाद का पात्र है। आप अब तक विद्यार्थी रहे हैं, अब आपसे निवेदन करता हूं कि प्रयाग से लौटने के बाद आप सब डॉक्टरेट लेने की कोशिश करिए और जीवन में जो घटना है उस घटना के भीतर परमात्मा की शोध करेंगे तो निश्चित रूप से ईश्वर के विश्वविद्यालय के आप छात्र माने जाएंगे। यहां की विद्या आपको प्राप्त होए तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि उसके बिना जीवन चलता नहीं। लेकिन हमारे यहां तो विद्या की श्रेष्ठता उसी बात में मानी गई, सा विद्या या विमुक्त है। विद्या वो है जो मुक्त की ओर व्यक्ति को ले जाए, और विद्या का दूसरा फल है जो आप आज यहां प्राप्त कर रहे हैं। भले ही आप प्राथमिक शाला के विद्यार्थी रहे हो, माध्यमिक शाला के रहे हो, महाविद्यालय के रहे हो, विश्वविद्यालय के रहे हो, अपठित हो, खुले विश्वविद्यालय के हो, लेकिन बड़े भाग्यशाली हैं क्योंकि आप यहां एक अद्भुत पाठ पढ़ने के लिए आए।
और विद्या का फल कहा गया, विद्या अमृतमश्नुते। विद्या के द्वारा अमृत का पान होता है, विद्या के द्वारा अमृत ग्रहण होता है। इस देश के करोड़ों लोग उस अध्यात्म विद्या की पृष्ठभूमि को अपने जीवन में अनजाने धारण किए हुए यहाँ अमृत पान करके लिए करने के लिए आए। इसीलिए तो ये कुंभ का महात्म्य है। इस कुंभ का महात्म्य यही तो है कि कभी अमृत गिरा था। जैसा हम लोगों ने अभी सुना पूर्व वक्ता से कि भारतीय जीवन तो प्राप्त करता है लेकिन मृत्यु उसकी होती नहीं। मृत्यु इसलिए नहीं होती कि निश्चित रूप से वो कहीं ना कहीं चलता रहता है, उसका रूप बदल जाता है, लेकिन वो निरंतर तब तक चलता है जब तक वो पूरी तरह से अमृत को प्राप्त नहीं कर लेता है। मुझे लगता है कुंभ के ये मेले भारतीय जनजीवन को वो अमृत की यात्रा का स्मरण कराने का एक दिव्य माध्यम है, जहां व्यक्ति मेला भी देखे, संतों के पास भी जाए, जीवन की नश्वरता का बोध इन तमाम रजकणों के द्वारा प्राप्त करे और हमें निरंतर चलते रहना है, ये गति का संदेश गंगा माता से प्राप्त करें। पापों का प्रक्षालन करने में गंगा माता समर्थ है, लेकिन लौटने के बाद फिर से गंगा माता को एक नया दायित्व और देने का प्रयत्न करें, हमारे पाप छूट जाएं। इसलिए भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए, कलुष रहित जीवन जीने वाले सज्जनों का यहां निरंतर विकास हो, प्रकाश हो, निवास हो। और अमृतत्व की साधना क्या है, इसको जानने के लिए आप बार बार सत्संग करते रहे। मैंने अभी कहा, यदि आप चंदन के जंगल में चले जाएं तो बहुत अच्छी बात है, आपको सुगंध मिलेगी। और लेकिन एक बड़ी बात है कि अगर आप चांदी के पहाड़ पर भी चले जाएं तो चांदी आपको चांदी नहीं बना पाएगी। सोने के पहाड़ पे आप चले जाएं तो सोना आपको सोना नहीं बना पाएगा। चंदन के जंगल में चले जाएं तो चंदन आपको चंदन नहीं बना पाएगा, केवल सुगंध देगा। लेकिन यदि आप सत्संग में बैठे तो निश्चित रूप से आप कितने भी पापी क्यों ना हो, यदि आप निरंतर सत्संग करते रहे तो एक दिन आप संत बन जाएंगे। क्योंकि पारस में और संत में बड़ो अंतरो जान, पारस तो सोनो करे पे संत तो आप समान। संत को कभी डर नहीं लगता है कि मेरे बगल में कोई आसन लगा के बैठेगा। आप देखते हैं यहाँ juna akhara बहुत बड़ा akhara है, पांच हजार साधु हैं उसमें, और उसके जो आचार्य बने कुछ वर्ष पूर्व वो हमारे शिष्य हैं स्वामी avdheshanand जी महाराज।
बड़ा आदर करते हैं। जब भी कभी मिलता हूं अपने गुरु के प्रति उनका बड़ा सम्मान है, ठीक है, लेकिन हमारे मन में कभी ऐसा विचार नहीं आया एक क्षण के लिए कि ये इतना बड़े क्यों बन गए, क्यों क्यों? साधु तो हरदम यही विचार करता है कि जो भी छोटा हो सब मेरे बराबर ही हो जाए, उसे कुर्सी के बराबर कुर्सी लगने से पीड़ा नहीं होती। राजनीति में और धर्म में यही अंतर है। राजनीति वाला निरंतर प्रयत्न करता है कि अपनी कुर्सी से नीचे कुर्सी रहनी चाहिए। अध्यात्म वाला व्यक्ति सोचता है कि कुर्सी ऊंची हो कि नीची हो, आध्यात्मिक दृष्टि से इसका उत्थान हो और अपने से भी श्रेष्ठ यदि हो जाए तो इसमें उसको प्रसन्नता होती है। पारस तो सोनो करे। पारस ने आज तक किसी लोहे को पारस बना दिया हो ऐसा प्रमाण नहीं मिलता है, लेकिन संत ने अनेक संतों का निर्माण किया, ऐसा बहुत स्थानों पर मिलता है। आनंद की बात है, कुंभ का मेला प्रयागराज क्रांति का पर्व है। हम सब जब कभी प्राचीन काल में यहाँ एकत्र होते थे तो उस समय देश के वातावरण में आध्यात्मिक परमाणुओं की व्याप्ति होने के कारण हमारी क्रांति का क्षेत्र केवल मानसिक, सामाजिक और धार्मिक होता था, क्योंकि उस समय देश के सामने ऐसी भीषण समस्याएं नहीं थी, दारिद्र्य नहीं था, विधर्मियों के द्वारा धर्मांतरण नहीं होता था, नाना प्रकार के छोटे मोटे मतभेदों के कारण छोटे छोटे समुदायों में बंटकर समाज एक दूसरे के ऊपर आक्रमण नहीं करता था। ऐसी दिव्य परिस्थिति में हम सबके सामने प्रयाग के कुंभ में केवल आध्यात्मिक चिंतन ही शेष बचता था और कहीं शास्त्रार्थ होते थे, कहीं मंत्रार्थ होते थे, कहीं ध्यान शिविर लगता था, कहीं योग शिविर लगते थे और कहीं तपस्वी महापुरुष अपनी केवल तपश्चर्या और साधना से, अपने दर्शन मात्र से हमें पवित्रता प्रदान करते थे। देश की परिस्थितियां बदली, एक हजार वर्ष का पारतंत्र और पचास वर्ष की स्वतंत्रता में भी प्रमादी जीवन, स्वार्थों से लिप्त लोगों का जीवन, उसके कारण हम अपने मूल चिंतन से आज भी बहुत दूर दिखाई पड़ते हैं। परमात्मा ऐसी कृपा करे कि अगला कुंभ जब हो कभी तो उसमें हम राजनैतिक चर्चा न करें, हम कोई ऐसी ईर्ष्या देश की चर्चा न करें, किसी समाज को सुधारने की चर्चा न करें, बल्कि वो ऐसा अवसर आए जब प्रत्येक तीर्थयात्री आत्मचिंतन करते हुए भगवत भाव से परिपूर्ण होकर यहां से लौटे और देश का पूरा वातावरण आध्यात्मिक वातावरण हो जाए और हम सारे संसार को कह सकें कि हमारा भारत केवल राजनैतिक दृष्टि से स्वतंत्र नहीं, अब वह देश फिर से जगत गुरु देश है। आइए और हम आपको आपके चरित्र की शिक्षा दें। उसके लिए बड़ा अभियान चलाना पड़ेगा। अगले बारह वर्ष तक हम सब लोगों से हम सब लोगों को अपनी इस पवित्र गंगा यमुना सरस्वती संगम की इस पावन माटी से प्रेरणा लेते हुए ये प्रयत्न करना पड़ेगा कि मेरे जीवन में भी हे परमात्मा त्रिवेणी प्रवाहित हो, मेरे जीवन में कर्म की गंगा हो, वैचारिक दृष्टि से शांत भाव से जीवन जीने की यमुना हो, और हमारे अंतर में अद्वैत की दिव्य गंगा सरस्वती के रूप में प्रवाहित हो, और हम सारे संसार में यदि द्वैतवादी भी हों तो भी भगवान ही सब में दिखे, और यदि अद्वैतवादी हो तो सब में अपने ही स्वरूप का दर्शन करने की क्षमता प्राप्त कर सकें। ऐसा ही संकल्प लेके यहां से जाना चाहिए। वैसे गंगा यमुना और ये पवित्र तीर्थराज प्रयाग सबके मनोरथों को पूर्ण करने की क्षमता रखता है। और इसमें एक बड़ी बात है, जो यहां से लौट कर जाएगा उसकी श्रद्धा कितनी बलवती है, इस पर उसका आधार होगा। मंत्रे तीर्थे द्विजे देवे दैवज्ञे भेषजे गुरौ यादृशी भावना यस्य सिद्धिर्भवति तादृशी। मंत्र महा प्राचीन है, लेकिन आज प्रातःकाल मैंने अमर उजाला में संपादकी के ऊपर ये श्लोक पढ़ा तो फिर से मुझे आज याद आ गया। कोई व्यक्ति कहता है कि उसने मंत्र जपा, उसको बड़ा दिव्य प्रकाश मिला, उसने मंत्र का जप किया, उसको पुत्र की प्राप्ति हो गई। अमुक व्यक्ति ने मंत्र जाप किया, उसे पदोन्नति हो गई। मैं इतने दिन से मंत्र जाप करता हूं, मुझे तो उसका लाभ बहुत प्रतीत नहीं हो रहा। मेरे बंधु, मैं आपसे बहुत विनम्रता पूर्वक कहूंगा कि आप आत्मनिरीक्षण करिएगा कि मंत्र जपते समय मंत्र के साथ आप तदाकार कितने हुए।
कई बार मंत्र तो वाणी से तो चलता है, लेकिन मन के भीतर नाना प्रकार के चिंतन मंत्र के साथ जोड़ नहीं पाते। तार कितना भी अच्छा हो, बल्ब कितने ही श्रेष्ठ हो, उनमें कितने ही सुंदर रंग हो, लेकिन मेरे भाई जब तक उस तार को आप मुख्य धारा के साथ जहां से विद्युत आ रही है वहां से जोड़ने का प्रयत्न न करें तो उपकरण मूल्यवान होने पर भी प्रकाश नहीं दे पाते। इसलिए मंत्र के साथ में मंत्र कितना ही श्रेष्ठ हो, प्रदाता भी बहुत श्रेष्ठ हो, आपके मन में जिज्ञासा भी हो, लेकिन यदि एकाग्रता के सूत्र से, परमेश्वर रूपी पावर हाउस से अपने उस मंत्र को यदि आप जोड़ न सकें तो निश्चित रूप से आपको मनोरथ की प्राप्ति नहीं हो पाएगी। और कई बार तो ऐसा होता है, आप तो संसार में रहते हैं, प्रकाश आ रहा है, अंधेरा हो गया। बच्चे ने कहा और सबके घरों में तो बिजली जल रही है, हमारे घर में प्रकाश क्यों नहीं? विद्यार्थी कॉलेज में पढ़ता था और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का विद्यार्थी था। उसने कहा रे क्या बात करते हैं, दूसरे के घरों में भले प्रकाश हो और अपने में अंधेरा इसलिए हुआ, पिताजी फ्यूज उड़ गया है, अभी फ्यूज लगा दूंगा, अभी प्रकाश आ जाएगा। मंत्र जपते जपते जब फ्यूज उजड़ जाए, फ्यूज बुझ जाए और आपसे अपने आप न जुड़ता हो, तो इन महात्माओं के पास जाइए, ये उस विद्युत विज्ञान के आचार्य हैं जो अंतर में प्रकाश प्रदान करते हैं। कोई न कोई सत्पुरुष की वाणी, तपश्चर्या, साधना, शास्त्र का वचन आपके अंतर के उस फ्यूज को ठीक से बदलकर और नया प्रकाश देने की क्षमता उसके भीतर जग जाएगी। मंत्रे तीर्थे, मंत्र में आपकी कितनी श्रद्धा है, तीर्थ में कितनी श्रद्धा है। आज प्रातःकाल एक दंडी स्वामी जी आए, परम प्रसिद्ध स्वामी करपात्री जी महाराज के दर्शन कई वर्ष पूर्व किए थे और वो धर्म सम्राट थे, विद्वत्ता की सीमा थे, आचार शास्त्र के आचार्य थे। लेकिन एक बड़े सामान्य से सन्यासी आज प्रातःकाल दंडियों को यहाँ भोजन के निमंत्रण, कंबल आदि बांटने के लिए निमंत्रित किया गया और वे पधारे। उनके बीच में एक संत, इतनी ठिठुरती ठंड में एक वस्त्र था उनके पास, और वो केवल कौपीन पहने हुए, एक लुंगी लगाए और हाथ में दंड। सब दंडी महात्माओं को चाय कुल्हड़ में दिया, प्रसाद दिया, फल दिए। प्रसन्नता हुई दंडी स्वामियों को देखकर। मैंने कहा महाराज आप भी कुछ ग्रहण करिए। उन्होंने कहा मैं तो कोई पात्र रखता ही नहीं हूं, गरम चाय। मैंने कहा यहां सब लोग चाय पी रहे हैं, कुल्हड़ में तो लीजिए। उन्होंने कहा नहीं, जब नियम ही लिया है पात्र में, हाथ को ही पात्र बनाया है, आप मेरे हाथ में ही चाय दीजिए। बड़ा आश्चर्य हुआ। मैं प्रत्यक्षदर्शी हूं, कैसी कैसी विभूतियां इस देश में है, प्रणम्य है, नाम नहीं उनका है, अनाम है। और उन्होंने अपने हाथ में अंजलि में गर्म चाय लेकर पी ली। उसके बाद बाहर ठंडा सा केला रखा हुआ था, वह केला भी ले लिया। ठंडे जल से हाथ धोया, अपने शरीर और मुख पर हाथ पोछा। बोला मैं करपात्री जी महाराज की तरह प्रसिद्ध तो नहीं हूं, पर उनके पद चिन्हों पर करपात्री बनने का पूरा प्रयत्न कर रहा हूं। ऐसे अनाम सन्यासियों के द्वारा ये धरती अभी तक पुण्य को प्राप्त कर रही। जिनका वैभव है, जिनका बहुत प्रकाश है, जिनका बहुत यश है, वे तो वंदनीय है, लेकिन मैं तो मानता हूं कि वे लोग ज्यादा वंदनीय हैं जो मूक भाव से महत्वाकांक्षाहीन जीवन जीकर साधना को ही अपने जीवन का सर्वस्व मान रहे हैं।